त्रेयो दश्रो अध्याया सुरत और वैशिको देवी का वर्दान ध्याना ओम बालार कमनला भासाम चतुर बाहू तिलो चनाम पाशांग पुष्वरा भीती धारे अंतीम शिवाम हजे ओम्रिशिरुवाच एतत्ते कथितंभूप देवी माहात्मे मुत्तमं मेवं ब्रभावासा देवी एद अदम्धार तेजगत विद्यात थैवक्रियते भगवद विष्णु माया तयात्वमेश वैश्यश तथैवाने विवेकिना मोहेंते मोहिताश्यव मोहमेश्यंति चापरे तामुपैधी महाराज शरणंपरमेश्वरीम राधिता सैवनना भोगस्वर्गाप वर्गदा मारकंडेवाज इद अस्यवचाहसृत्वा सुर्थासान राधिपा प्रणिपत्यमाभागं तम्रशिम्शंसित व्रतम् विनिर्विर्णो अतिममत्वेन राज्या पहरनेन चाप जगाम सत्थस्थ पसे साचा वैश्यो महामुने संदर्शनार्थ मंबाया नदीपुलिन संस्तिताह साचा वैश्यस्थ पस्तेर्वे देवी शूक्तं परम्जपन् तो तस्मीन पुलिने देव्या प्रत्वा मूर्टि मही महीन अरहना चक्र तुस्तस्या धूब भुश्ब धूब भुपाग्नी तरपने हैं निराहारो यदाहारो तन्मनस्को समाहितो ददंतुस्तों पलिन चैव निजगात्रा शबुच्छितम एवं समाराध्य तोस्त्रीर वर्ष रधी यतात्मनों परिस्तु परितुष्टा जगत्तात्री प्रत्यक्षं प्राह चन्निका देव्युवाद् यत प्राध्यते त्वया भूप त्वया चापुलन नंदना मत्त्तत्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्तत्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्तत्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्तत्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त् प्रेनिर्पिर्ण मानसाः, नमित्यम हमिति प्राग्याः, संद विच्यूतिकारकं मौंति प्युन्वाट्यू. स्वल्पैर भोबिर्ण पते स्वें, स्वें राज्यम प्राप्स्यते भवान, हत्वा लिपून अस्खलितं तावतत्र भविश्यती म्रतष्च भूया संप्राप्या जन्म देवाद विवस्ववतः सावा निगो नाम मनुर्भवान खुबी भविश्यती बैश्य बर्व्य त्वयाच यस्च भरो अस्मत्तो अभिवांचिता अतं प्रयाच्छामि संसित्य तहो ज्यानं हविश्यती मार्गंडे वाच इति दत्वा तयोर देवी यथा विलशितं वरं बपु वांतर गिता सद्धो भप्या ताभ्याम भुष्टुता एबं देव्य बरम लब्धा सुर्था शत्रियर्शभः सूर्याच जन्म समा साथ्धा सावर निर्भविता मनुहूं एबं देव्या बरम लब्धा सुर्था शत्रियर्शभः सूर्याच जन्म समा साथ्धा सावर निर्भविता मनुहूं जो उद्र काल के सूर्य मंडल की सीखान की धारण करने वाली है जिनकी चार भुजाएं और तीन नेत रहें रथा जो अपने हाथों में पाश अंखुश वर एवा हाथे की मुद्रा धारण किये हैं उन शिवा देवी का में धारण करता हूँ रिशी के हते की राजन इस प्रकार मैंने तुम से देवी के उत्तम माहात्मे का परणन किया जो इस जगत को धारण करती है उन देवी का ऐसा ही प्रभाव है वे ही विद्या अर्थात ज्यान उत्पन गरती है भगवान विश्ण की माया रुद्वरूपा उन भगवती के जाए तुम ये वैश तथा अन्यान विवे की जन मोहित होते हैं मोहित हुए हैं तथा आगे ही मोहित होँए महाराज तुम उन्हीं परमेश्वरी के शरण में जाओ आराधना करने पर वे ही मनुश्यों को भोग स्वर्ग तथा मोष्श प्रदान करती है मारकंडे जी कहते क्रोश्टुकी जी मेधामुनी के ये वचन सुनकर राजा सुरत ने उत्तम वृत्त का पालन करने वाले उन महामाग महर्शी को पढ़ाम किया वे अत्यत मंता और राज्या पहरण से मत्हिंड हो चुके थे महामुने इसले विरक्त होकर वे राजा गठा वैर्ष तकाल दपस्या को चले गए और वे जग्धंबा के दर्शन के रिए नाती के तड़ कर रहकर दपस्या करने लगे वे वैर्श उत्तम देवी सुट का चब देवे दपस्या में पढ़कत वोई वे दोनू नती के तड़ क देवी की मित्ती की मूर्ती बनाकर पुश्पुत्भूप और हवन आधी के द्वारा उनकी आराधना करने लगी। उन्मोनित पहले तुर आहार को फिरे दिलिकम किया, फिर बिल्कुल निराहार रेकर देवी में ही मन लगाए एक आध्रता पूर्वा उनका चित्तना आरभ किया। वे दोनों आपने शरीर के रख्त से रुशित वर्टी पे लगाता तीन वर्ष तक सहियं पूर्वा का राधना करते रहे। इस प्रकार प्रसंद लोकर जगत को धारण करने वाली जंडिका देवी ने प्रतेक्ष दर्शन देकर कखा। देवी बोली राजन तथा अपने कुल को अनंदित करने वाले वैशे तुम लोग जिस वस्तु की हिलाशा रखते हो वह मुझसे मांगो। मैं संतुष्ट हूँ अतर तुम्हें वह सब कुल कोई। मारकंडे जी कहते हैं तब राजा ने दूसरे जन्म में नश्ट नाथ होने वाला राज्य मांगा। तथा इस जन्म में भी शत्रूँ की सेना को बलपूरवक नश्ट करके उनह अपना राज्य क्राप्त कर लेने का वर्दान मांगा। वैश्र का चित संसार की ओर से घिंड एम विरप्त हो चुका था और वे बड़े दुद्धान थे अतहे उस समय उन्होंने जो महता और एहमता रूप आशक्ति का नाश करने वाला ज्यान मांगा। देवी बोली राजन तुम थोड़ी ही दिनों में शत्रों को मार कर अपना राज्य प्राप्त कर लोगी। अथ वहां तुम्हारा राज्य इस्थिर रहेगा। फिर म्रत्यू की परशातुं का प्वान भी अश्वान रखा सूरे के अंश से जन्म लेकर इस प्रत्वी पर साबनिक मनुर के नाम से विख्यात होगी। परशिवर तुमने भी जिस बर्खों में इससे प्राप्त करने की उच्छा की है उसे देखिए हूं। तुम्हें मोक्ष के लिए ज्यान प्राप्त होगा। मार कर लेजी के उड़े हैं। इस प्रकार देवी को दोनों को मनोपार्शित बर्दान देकर दथावुर के द्वारा अक्ति पुर्वक अपनी इस्तुति सुनकर देवी अंभिखा काल अंतर भान होगी। इस तरह देवी से बर्दान पाकर शत्रियों में श्रेष्ट सुर्य से जन्मले सावर्णिक नामक मनुख होगे।